Herbalremedies and nature's treasure में मित्रों आपका स्वागत है और आज एक और प्लांट की चर्चा करेंगे। प्रियंगु हम लोग कहते हैं, प्रियंगु Callicarpa_macrophylla Verbenaceae फैमिली का ये प्लांट है मित्रों, और पिंकिश पर्पल कलर के इसके फूल आप देख पा रहे होंगे। गर्मियों का मौसम है, कई प्रकार के डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स बहुत कॉमन हो गए हैं, जो कि हमारे लीवर के वीकनेस के कारण और इंडाइजेशन के कारण उत्पन्न कई प्रकार के रोगों के निराकरण की आज चर्चा करेंगे और कई प्रकार से हार्मोनल डिसऑर्डर से जुड़ी हुई बीमारियों की भी चर्चा करेंगे। मित्रों, अभी गर्मियों के मौसम में डाइजेशन काफ़ी हद तक वीक हो जाता है, जिसके लिए माइक्रोब्स भी रिस्पॉन्सिबल होते हैं। माइक्रोब्स के कारण भी ऐसा हो सकता है। बैक्टीरियल ग्रोथ बड़ी फास्ट हो जाती है गर्मियों के मौसम में, तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन पेट में अगर है उसके कारण भी ऐसी समस्या आ सकती है। बुखार होने की समस्या या वोमिटिंग की समस्या बहुत कॉमन है। इसके अलावा मित्रों, बार-बार मोशन जाने की जो समस्या होती है वो कहीं ना कहीं आपके वीक डाइजेशन को इंगित करता है और लीवर से जुड़ी हुई समस्याएं हैं। तो लीवर की स्ट्रेंथ को बढ़ाने के लिए आज जिस प्लांट की चर्चा कर रहे हैं वो विशेष उपयोगी है। मित्रों, इसके फूल और इसके पत्र, इसका आप काढ़ा बनाकर सेवन कीजिए। कैसे बना सकते हैं? आप 10 ग्राम इसके फूल और कोमल पत्र लेकर 200 मिलीलीटर पानी को अच्छे से गर्म कर लीजिए। डिकॉक्शन बनाते समय पानी को हमें बॉईल करना है और इसी के अंदर इनको डाल देना है, और जब ये आधा रह जाए तो ठंडा करके आप इसको पी लीजिए। दिन में 2 बार आपको पीना है। लीवर के टॉक्सिन्स को दूर करता है, free_radical_scabenger एक्टिविटीज़ होती हैं। इसके अलावा लीवर सेल्स और पेनक्रियाज की सेल को स्टिमुलेट करने का कार्य करता है। diabetes की समस्या होती है वो भी ठीक हो जाती है, और कुपचन के कारण बार-बार जो मोशन जाने की समस्या है वो भी ठीक हो जाती है। माइक्रोबियल इन्फेक्शन को ठीक करने वाला होता है और इंटेस्टाइन के बायोटा का पॉजिटिवली स्टिमुलेट करने वाला होता है। मित्रों, इसकी जो छाल होती है, शीतवीर्य उसकी प्रकृति होती है, और पेट में गर्मी के कारण या गर्म दवाएं खाने के कारण भी अगर मोशन की समस्या हो गई है तो उसमें भी विशेष लाभ हो जाता है। आप इसकी छाल का डिकॉक्शन बनाकर अगर सेवन करते हैं तो वो leucorrhoea की समस्या को ठीक करता है, जिसको हम श्वेत प्रदर कहते हैं, उसको ठीक करने का कार्य करता है। हार्मोनल लेवल पे इसकी एक्टिविटी होती है।
हार्मोन्स को रेगुलेट करते हुए, जेनाइटल ऑर्गन्स की वीकनेस को दूर करते हुए श्वेत प्रदर को ठीक करने का कार्य करता है। cardio_vascular_disorders, जिसको हम हृदय संबंधी रोग कहते हैं, उनको भी ठीक करने का कार्य करता है, हृदय को बल देने का कार्य करता है, बार बार फ्लक्चुएट करने वाले पल्स रेट को भी रेगुलेट रखने का कार्य करता है। इस प्रकार से हार्मोन्स के रेगुलेशन में इसकी विशेष उपयोगिता होती है। मित्रों, बार बार होने वाले बुखार, इन सब के लिए भी आप इसकी छाल के काढ़े का सेवन कर सकते हैं। antitumor एक्टिविटी भी होती है, पेन किलर का भी कार्य करता है और analgesic एक्टिविटी भी इसके अंदर होती है। ट्यूमर्स के कारण कई बार जो असहनीय पेन होता है उसका निराकरण भी इसी के छाल से बनाए हुए काढ़े से हो जाता है। विशेष उपयोगी है। इसकी छाल का आप काढ़ा पीजिए antitumor एक्टिविटीज़ के लिए, और हार्मोन को रेगुलेट करते हुए ट्यूमर्स को, उनकी ग्रोथ को इनहिबिट करने का कार्य करता है, एपोप्टोसिस को बढ़ाता है और कैंसर सेल्स को भी अगर हैं तो मारने का कार्य करता है। काफ़ी अच्छी इसकी उपयोगिता होती है, लेकिन जानकारी ना होने के कारण हम इनको यूज़ नहीं कर पाते हैं। तो मैं कहूँ, liver associated disorders, digestive_complaints, tumours, diabetes, leucorrhoea और बार-बार होने वाले बुखार जो कि वीक डाइजेस्टिव सिस्टम के कारण और बायोटा के वीक होने के कारण माइक्रोबियल ग्रोथ जो हो जाती है उसको इनहिबिट करने का कार्य करता है। और जब हमारा बायोटा, इंटेस्टिनल बायोटा का डेवलपमेंट प्रॉपर होता है तो बॉडी की इम्यूनिटी भी अच्छी होती है और जो हम फूड या पेय पदार्थ का सेवन करते हैं वो हमारे बॉडी के अंदर अच्छे से एसिमुलेट हो जाता है, अच्छी एनर्जी हमें देता है और हमें इम्यूनिटी प्रोवाइड करते हुए हमारी बॉडी की स्ट्रेंथ बढ़ाने में भी सहायक होता है। प्रियंगु एक महान औषधि है। कटिंग के माध्यम से आप आसानी से इसको लगा सकते हैं। सुंदर इसके फूल होते हैं। आपके पास अगर थोड़ी भी जगह है तो आप इसको कटिंग के माध्यम से प्रोपेगेट कर लीजिए और बड़े गमले में भी आप इसको लगा सकते हैं। आवश्यकता अनुसार आप इसको कल्टीवेट कर सकते हैं और अधिक जानकारी के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। जानकारी आपको अच्छी लगे तो ज़रूर शेयर कीजिए। मित्रों, डिफरेंट डिसऑर्डर्स के लिए स्पेसिफिक प्लेलिस्ट भी हमने आप लोगों के लिए अलग से बनाई हुई है और अधिक प्लांट्स जो आपके क्षेत्र में मिलते हों उनकी डिटेल्ड जानकारी भी उसमें दी गई है। कई सारे प्लांट का डिस्क्रिप्शन अलग-अलग डिसऑर्डर्स के अकॉर्डिंग भी दिया, दिया गया है, वो आप वहाँ से देख सकते हैं। फिर भी आपका अगर कोई डाउट रहता है, कोई इसके साथ जुड़ी हुई समस्याएं भी हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। इन्हीं बातों के साथ आपकी मंगल स्वास्थ्य की कामना करते हुए कल फिर सुबह साढ़े छः बजे एक नए प्लांट की चर्चा के लिए मिलेंगे। अगर आपने नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाला नोटिफिकेशन आपसे छूटे ना और प्लांट की जानकारी आपको विधिवत प्राप्त होती रहे। आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार।